अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में चिकन कढ़ाई वाली कुर्ती के ऊपर हम कटवर्क के साथ बहुत ही खूबसूरत सा Neck Design बनाना सीखेंगे, जिसके लिए कुर्ती की कटिंग हमने पहले से करके रखी है और उसका तीरा हमने सेवन एंड हाफ इंचेस पे लिया है। उसके बाद ये हमने बुकरम का पीस लिया है, इसकी टोटल लंबाई हमने यहाँ पे सेवनटीन इंचेस ली है और इसकी टोटल चौड़ाई हमने इलेवन एंड हाफ इंचेस पे ली है। अब बुकरम को इस तरह से डबल फोल्ड करेंगे, गले की चौड़ाई के लिए निशान लगाएंगे। मुझे यहाँ पे बोट गला बनाना है तो मैंने फोर एंड हाफ इंचेस पे ली है। नॉर्मली हम फोर इंचेस पे लेते हैं, लेकिन हाफ इंच मैंने एक्स्ट्रा रखा है क्योंकि उसके ऊपर हमने कटवर्क बनाना है और इसकी लंबाई भी हमने फोर एंड हाफ इंचेस पे ली है। उसके बाद इन दोनों निशानों को हम इस तरह से मिला देंगे और सिंपल इस तरह से राउंड गला जो है वो ड्रॉ कर लेंगे। उसके बाद जी कटवर्क बनाने के लिए मैंने ये हार्ड पेपर लिया है, जिसकी लंबाई मैंने हाफ इंच पे ली है और इसकी चौड़ाई हमने वन एंड हाफ इंचेस पे ली है। ये देखें इस तरह से। अब हमने इसको इस तरह से डबल फोल्ड कर लेना है और एक कॉर्नर की साइड पे हमने हल्की सी गुलाई दे देनी है। आप जिस तरह का डिज़ाइन बनाना चाहें अपने हिसाब से बना सकते हैं। ये देखें जी, इस तरह से हमने गोलाई दे दी है। अब सिंपल इसको कट कर लेंगे। पेपर आपने अच्छे से कट करना है। अगर पेपर आपका अच्छे से कट होगा तो आपका डिज़ाइन जो है वो फिनिशिंग के साथ बनेगा। अब ये जो हमने गोलाई दी है इसके ऊपर हम इसको रखेंगे, लेकिन शुरू में सेंटर वाली साइड से हम यहाँ पे बिल्कुल दो पॉइंट तक जो है वो छोड़ देंगे, जो बंद वाली साइड है उस हिस्से से दो पॉइंट हमने यहाँ पे छोड़ लेने हैं इस तरह से। ये देखें। उसके बाद ये जो हमने पैटर्न रेडी किया है इसको हम इसके ऊपर रखते हुए ये जो हमने निशान लगाया है गोलाई में, इसके ऊपर की साइड हमने इसको रखना है। अब गले में जो हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा रखा था उसमें जो है वो हमारा ये डिज़ाइन बन जाएगा कटवर्क वाला। अब ऊपर की साइड हम हाफ तक गोलाई देंगे, बाकी इसको इस तरह से सीधा कर लेंगे। यहाँ पे अगर आप इस तरह से करेंगे तो बैक साइड के गले के साथ आपको स्टिच करने में आसानी होगी। उसके बाद एक्स्ट्रा मार्जिन छोड़ते हुए हम कटिंग का निशान लगाएंगे। अब जो बंद वाली साइड है वहाँ से हम एक इंच की चौड़ाई पे इस तरह से निशान लगाएंगे और निशानों को इस तरह से सीधा कर लेंगे। और जहाँ पे हमारा राउंड गला एंड हो रहा है वहाँ से नीचे तक हम यहाँ पे इलेवन इंचेस तक एक निशान लगा लेंगे इस तरह से। अब इन निशानों को हम इस तरह से मिलाते हुए सीधी सी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब सिंपल हमने गले को पहले ऊपर से कट कर लेना है। अच्छा, आप चाहें तो पिंस लगा लें ताकि आपको कटवर्क वाला पैटर्न जो है वो कट करने में आसानी हो। उसके बाद इस तरह से हम शुरू में इसको कट करेंगे जो हमने निशान लगाया था दो पॉइंट का। उसके बाद जो गोलाई है उसी के हिसाब से हम इसको आहिस्ता आहिस्ता से कट करते हुए जाएंगे। बहुत आराम आराम से ये आपने काम करना है। मैंने यहाँ पे वीडियो की स्पीड तेज़ की हुई है। इस तरह से कटिंग करने के बाद इसको सिंपल शर्ट के ऊपर पेस्ट कर लेंगे।
इस तरह से पेस्ट करने के बाद अब जो कटवर्क वाला पैटर्न है उसके ऊपर यहाँ पे मैं ज़ीरो की बुकरम यूज़ करूँगी, जो कि आपको ब्लैक और वाइट कलर में इजीली शॉप से मिल जाएगी, नहीं तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें। इसके अलावा जो लोग कह रहे थे कि कटवर्क के ऊपर हमें सिलाई लगाना मुश्किल लगता है तो वो इस तरह से ज़ीरो की बुकरम यूज़ करें। इंशाल्लाह आप लोगों की सिलाई जो है वो फिनिशिंग के साथ लगेगी, चाहे दामन पे हो चाहे स्लीव पे हो। उसके बाद हमने नीचे की साइड एक रफ़ कपड़ा रखा है गले के लिए, और सबसे पहले जो हम एक रफ़ सिलाई लगा लेंगे गले के बीच में, ताकि जब हम कटवर्क के ऊपर सिलाई लगाएं तो वो हमारी फिनिशिंग के साथ लगे। अब गोलाई में हम इस तरह से आहिस्ता आहिस्ता से सिलाई लगाते हुए जाएंगे। ये देखें इस तरह से जहाँ पे हल्की गोलाई होगी आपने मशीन के पैर को थोड़ा सा ऊपर कर लेना है अगर आप बिगनर्स हैं तो। अगर आपको इस तरह से लगता है कि आप इसको गोलाई में इस तरह से मोड़ लेंगे तो आप आराम आराम से इसको इस तरह से मोड़ भी सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने वीडियो की स्पीड तेज़ की है, लेकिन मैंने काम जो है वो बहुत आराम आराम से किया था ताकि फिनिशिंग के साथ बने। अब थोड़ा सा कपड़ा छोड़ते हुए बाकी एक्स्ट्रा कपड़े को हम कट कर लेंगे इसी के हिसाब से। ये देखें इस तरह से। और जो कॉर्नर्स हैं वहाँ पे आपने लगा लेने हैं छोटे छोटे से कट्स, ताकि पलटने के बाद गले में फिनिशिंग आए। और जो गोलाई है उसके ऊपर भी आपने छोटे छोटे से कट्स लगा लेने हैं। अब सिंपल हम गले को इस तरह से पलट लेंगे। पलटने के बाद गला देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ बना है। उसके बाद सिंपल हमने इसको आयरन कर लेना है। आयरन हमने इसको कर लिया है यहाँ पे देखें। अब बैक साइड वाले एक्स्ट्रा कपड़े को हम कट कर लेंगे बुकरम की गोलाई के हिसाब से छोड़ते हुए, और इस तरह से हम इसको हैंड स्टिच कर लेंगे, यानी इसकी तुरपाई कर लेंगे। उसके बाद कुर्ती को हमने इस तरह से डबल फोल्ड किया हुआ है ताकि सेंटर पे इसके क्रीज बन जाए, यानी निशान बन जाए। अब पेंसिल की मदद से हम इस निशान को थोड़ा सा डार्क कर लेंगे, और जहाँ तक हमने लंबाई पे निशान लगाया था 11 इंचेस पे, वहीं तक हम इसको कट करेंगे। बिल्कुल सेंटर से हमने इसको कट करना है ध्यान से। इस तरह से कट करने के बाद अब हमने इसके ऊपर पट्टी को स्टिच करना है, यानी इसकी पाइपिंग कर लेनी है, जिसके लिए यहाँ पे मैंने वन एंड हाफ इंच की चौड़ाई पे एक पट्टी ली है। अब इस पट्टी को हमने नीचे की साइड रखते हुए ऊपर की साइड से हमने इसको सिलाई करना है। ऊपर से हमने पट्टी को थोड़ा सा ज़्यादा करके रखना है, बढ़ा के मतलब के रखना है। पहले मैंने पट्टी को रखा, उसके बाद जो हमने ये एक्स्ट्रा fabric सेंटर पे छोड़ा था उसी के ऊपर हम यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। ये देखें, और एक पैर की चौड़ाई के जितनी जो है वो हम सिलाई लगाएंगे। ये देखें, क्योंकि इतनी चौड़ी जो है वो हमने आगे की तरफ पाइपिंग करनी है।
अब यहाँ तक सिलाई को लाते हुए हम सिलाई को ऊपर की तरफ लेके जाएंगे और इसको अच्छे से यहाँ पे पक्का कर लेंगे। दूसरी साइड की तरफ भी सेम इसी तरह से हम सिलाई लगाएंगे और इसी निशान तक हम सिलाई को एंड करेंगे। ये देखें, सिलाई हमारी कंप्लीट हो चुकी है। फिर इस तरह से हमने टेढ़ाई में कॉर्नर्स पे छोटे से कट्स लगा लेने हैं। ये देखें, अब ये जो सेंटर वाला फैब्रिक है ये अंदर की तरफ फोल्ड हो जाएगा और किनारी वाले फैब्रिक के ऊपर हम इस तरह से फोल्ड करके इसको पाइपिंग की तरह फोल्ड कर लेंगे। ये देखें इस तरह से। अब ऊपर से जो मैंने एक्स्ट्रा कपड़ा रखा था उसको मैंने इस तरह से पहले फोल्ड किया है। उसके बाद पाइपिंग की तरह मैंने इस कपड़े को फोल्ड करते हुए इसके ऊपर किनारे की सिलाई लगा लेनी है। अब जितना कपड़ा हमने लिया था सिलाई में उसी के हिसाब से हम चौड़ी पाइपिंग लगाएंगे। ये देखें इस तरह से। ये देखिए, सेंटर वाले कपड़े को हमने अंदर कर लेना है और पाइपिंग को हमने चौड़ाई के हिसाब से नीचे की साइड से फोल्ड कर लेना है। अंदर से आप कपड़े को अच्छे से सेट कर लें ताकि आपका काम जो है वो फिनिशिंग के साथ हो। अब दूसरी साइड के फैब्रिक को भी इसी तरह से यानी पाइपिंग को हम निकाल के सेट कर लेंगे। आप चाहें तो पिन के साथ भी इसके नीचे वाले हिस्से को पहले सेट कर सकते हैं, उसके बाद भी आप इसके ऊपर सिलाई लगा सकते हैं। अब दूसरी साइड को भी इसी तरह से फोल्ड करके हमने ऊपर तक सिलाई लगा ली है। अब इसके सेंटर के लिए हमने अलग से फैब्रिक लिया है जिसकी चौड़ाई हमने टू इंचज़ पे ली है और लंबाई हमने गले के हिसाब से ली है। ऊपर से फोल्ड किया है, फिर उसको डबल फोल्ड किया है। अब आगे की तरफ जितना लंबा आपने कट लगाना हो उस हिसाब से आप निशान लगा लें। उसके बाद इस कपड़े को इस तरह से रखते हुए पहले एक साइड को इसके ऊपर रखते हुए सिलाई कर लें। ये देखें इस तरह से। शुरू में हमने सिलाई को थोड़ा पक्का करना है और फिर इस तरह से नीचे तक हम सिलाई को लेके जाएंगे। ये देखें इस तरह से। नीचे वाली साइड से हम इसको बराबर सेट करेंगे ताकि गला जो है वो नीचे ऊपर ना हो। अब इस सिलाई को हम ऊपर तक एंड कर लेंगे। तो इस तरह से हमने गले को कंप्लीट कर लिया है और जो fabric button आपको नज़र आ रहे हैं ये मैंने खुद से सेम कलर के कपड़े के बना के यहाँ पे स्टिच किए हैं। इसके ऊपर मैं पहले वीडियो बना चुकी हूँ एक ड्रेस के ऊपर, उसकी वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप इसको बनाना सीख सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। होप कि मेरी आज की वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर new है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।